नमस्कार साथियों, Emitra यूट्यूब चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज के वीडियो हम आपको बताने वाले राजस्थान पुलिस Kennel Boy भर्ती की जो पिछली परीक्षा हुई थी दोस्तों, उसमें इंटरव्यू के समय जो प्रश्न पूछे गए थे दोस्तों, उन सभी प्रश्नों को हम आपके सामने बताएंगे। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा अनुरोध है, यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हमारे यूट्यूब चैनल पर इस प्रकार की जानकारी आपको सबसे पहले मिलेगी और बिल्कुल सटीक। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको बताते हैं राजस्थान पुलिस Kennel Boy की जो भर्ती निकली है तो उसमें Kennel Boy का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यही डाउट होगा कि Kennel Boy का अर्थ होता क्या है। तो Kennel Boy कर्मचारी दोस्तों वो होता है जो राजस्थान पुलिस इंटेलिजेंस ब्यूरो होती है, इंटेलिजेंस ब्यूरो होती है जो जो दोस्तों उन जिनके पास कुत्ते रहते हैं इंटेलिजेंस ब्यूरो के, जो कुत्ते दोस्तों आपके जैसे किसी प्रकार के चोर को पकड़वाने के लिए दोस्तों मदद करते हैं, और या किसी चोर के दोस्तों अपन पीछे लगा देते हैं तो उसको ढूंढने में मदद करते हैं, या किसी प्रकार की कोई लाश दोस्तों छिपी हुई होती है तो उसके लिए जो उन कुत्तों को लगाया जाता है और वो दोस्तों वो कुत्ते उसको सूंघ कर उस लाश के पास राजस्थान पुलिस के कर्मचारियों को ले जाते हैं और दोस्तों उस लाश का पता चल जाता है। एक प्रकार से दोस्तों आप कह सकते हैं इसमें जो कुत्तों के ऊपर जो कर्मचारी होता है उन्हें दोस्तों Kennel Boy कहा जाता है। तो Kennel Boy का यही अर्थ है दोस्तों, जो राजस्थान पुलिस के जो कुत्ते होते हैं उनको ऊपर जो अधिकारी होते हैं या कर्मचारी होते हैं उन्हीं को दोस्तों Kennel Boy कहा जाता है। तो ये ड्यूटी भी दोस्तों उन्हीं लोगों की है। अब बात करते हैं दोस्तों इसमें इंटरव्यू में पहले की परीक्षा में कुछ प्रश्न पूछे गए थे इंटरव्यू में, उन सभी को हम आपको बताएंगे। ये दोस्तों राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट से उठाए गए पूरे प्रश्न हैं। तो चलिए दोस्तों पहले इन प्रश्नों के बारे में चर्चा करते हैं, उसके बाद और चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले एक क्वेश्चन पूछा गया था, Kennel Boy का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? राजस्थान पुलिस के श्वानों का रखवाला। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा राजस्थान पुलिस के श्वानों का रखवाला। तो श्वान किसे कहते हैं दोस्तों? श्वान कहते हैं कुत्तों को। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, हाल ही में कौन सी पशु जनगणना की गई? तो दोस्तों अब प्रेजेंट की बात करें तो इसमें बीसवीं जन पशु जनगणना की गई है, जो कि दोस्तों 2017 में की गई। उस टाइम भी दोस्तों ये वैकेंसी लिख रही थी, उस टाइम ये जनगणना नहीं की गई थी, लेकिन इस क्वेश्चन को हमने चेंज कर दिया है। उसमें उस टाइम की पशु जनगणना दी गई थी, तो दोस्तों हमने अब इस टाइम की पशु जनगणना कर दी है। इसकी वैकेंसी पहले दोस्तों 2011 के आसपास निकली थी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
पशुओं के मामले में भारत में राजस्थान का कौन सा स्थान है? तो पशुओं के मामले में भारत में राजस्थान का स्थान दोस्तों दूसरा है। पहले स्थान पर देखें तो यूपी पहले स्थान पर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान में पशुओं का घनत्व कितना है? राजस्थान पशुओं का घनत्व कितना है? एक सौ छियासठ प्रति वर्ग किलोमीटर। तो प्रति वर्ग किलोमीटर में एक सौ छियासठ पशुओं की संख्या होती है। तो ये क्वेश्चन पूछा गया था। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों, बीसवीं पशु जनगणना कब की गई थी? बीसवीं पशु जनगणना कब की गई थी? 2017 में। तो दोस्तों ये क्वेश्चन हमने चेंज कर दिया है। उसमें पूछा गया था उन्नीसवीं पशु जनगणना कब की गई थी। तो दोस्तों हमने लेटेस्ट जो पशु जनगणना हुई बीसवीं जो 2017 में हुई उसको हमने इस ऑप्शन में फिलअप कर दिया। उसके बाद बात करते हैं, राजस्थान में पशुओं की संख्या किस जिले में सर्वाधिक पाई जाती है? जैसलमेर में सर्वाधिक पाई जाती है और सबसे कम बात करें तो दोस्तों धौलपुर जिले में पाई जाती है। सबसे कम धौलपुर जिले में पाई जाती है और सर्वाधिक आपके जैसलमेर जिले में पाई जाती है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि आपका श्वान बीमार पड़ जाता है तो इंटरव्यू में पूछा गया ये सवाल है, यदि आपका श्वान बीमार पड़ जाता है तो आप किस प्रकार के डॉक्टर के यहाँ ले जाएंगे? तो दोस्तों आप किस प्रकार के डॉक्टर के यहाँ ले जाएंगे? वेटनरी चिकित्सक। तो जानवरों को चिकित्सक कौन होता है दोस्तों? वेटनरी चिकित्सक होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इंटरव्यू में पूछा गया श्वानों के साथ आप किस प्रकार का व्यवहार करेंगे? तो दोस्तों आपको अपनी इच्छा अनुसार इसका जवाब देना होगा, एक पालतू पशु की तरह या दोस्तों एक पालतू जानवर की तरह हम उनके साथ व्यवहार करेंगे। तो मैंने जो भी आंसर दोस्तों इसमें लिखा है वो राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट से लिखे हैं और प्रश्न भी दोस्तों राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट से उठाएं सभी। इसके बाद बात करते हैं श्वानों के साथ किस प्रकार का व्यवहार करेंगे। तो दोस्तों ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वाधिक किस प्रकार के पशु पाए जाते हैं? तो राजस्थान में किस प्रकार के सर्वाधिक पशु पाए जाते हैं? दुधारू पशु, जिसमें सर्वाधिक जनसंख्या में दोस्तों इसमें सर्वाधिक संख्या किसकी पाई जाती है? बकरी की। राजस्थान में सर्वाधिक पशुओं में बकरी की संख्या सर्वाधिक पाई जाती है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, राजस्थान की भूमि किस प्रकार की भूमि है? तो इसमें दोस्तों आपको राइट आंसर देना है वीरांगनाओं की भूमि। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान का जनसंख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है?
तो राजस्थान का जनसंख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? सातवां। इसके बाद नेक्स्ट बात कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, राजस्थान का जनसंख्या की दृष्टि से भारत में कौन सा स्थान है? सातवां। राजस्थानी कल्चर की क्या पहचान है? तो दोस्तों राजस्थान कल्चर या राजस्थानी वेशभूषा की क्या पहचान है, एक ये क्वेश्चन पूछा गया। तो वहाँ पर दोस्तों कल्चर लिखी थी, इसलिए हमने यहाँ पर कल्चर कर दिया, लेकिन ये कल्चर शब्द इसके लिए सही नहीं है। इसमें आता दोस्तों राजस्थानी वेशभूषा की क्या पहचान है? तो राजस्थानी वेशभूषा की पहचान है जोधपुरी पगड़ी और कोट। राजस्थानी वेशभूषा की पहचान है या राजस्थानियों की पहचान है दोस्तों जोधपुरी पगड़ी और कोट। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, क्या आप कैनल बॉय के रूप में राजस्थान पुलिस की सेवा में कर्तव्य निष्ठा के साथ काम करेंगे? तो आपको अपने अनुसार इसका जवाब देना होगा, मैं अपनी संपूर्ण ईमानदारी के साथ काम करूंगा। तो यहाँ पर दोस्तों हमने उसमें दिया गया राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर उसी के अनुसार यहाँ पर जवाब लिखा है। तो दोस्तों आपको अपने अनुसार इसका जवाब देना है। एक बार दोबारा से आपको इस क्वेश्चन को देख लेना है, क्योंकि ये क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए अब रिपीट होगा, दोबारा से पूछा जाएगा। क्या आप कैनल बॉय के रूप में राजस्थान पुलिस की सेवा में कर्तव्य निष्ठा के साथ काम करेंगे? तो आपको इसका जवाब देना होगा वहाँ पर, मैं अपनी संपूर्ण ईमानदारी के साथ और कर्तव्य निष्ठा के साथ राजस्थान पुलिस की सेवा में भागीदारी पूर्ण रूप से निभाऊंगा। तो दोस्तों आपको इस प्रकार से इसका जवाब देना होगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थान की आकृति को आप किस प्रकार से देखते हैं? राजस्थान की आकृति को आप किस प्रकार से देखते हैं? विषमकोणीय चतुर्भुजाकार। तो आप किस प्रकार से देखते हैं दोस्तों? विषमकोणीय चतुर्भुजाकार राजस्थान की आकृति होती है विषमकोणीय चतुर्भुजाकार या दोस्तों पतंगाकार। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, यदि आपसे कह दिया जाए कि जो कर्मचारी श्वानों का खाना बनाता है तो आप उसे किस प्रकार का खाना बनाने की सलाह देंगे? पौष्टिक भोजन या दोस्तों उनका भोजन होता है श्वानों का, जैसे चिकन वगैरह, और सुबह की टाइम दोस्तों उनके बिस्किट वगैरह खिलाए जाते हैं, तो आपको इस प्रकार से उसका जवाब देना है। यदि आपसे कह दिया जाए कि जो कर्मचारी श्वानों का खाना बनाता है तो आप उसे किस प्रकार का खाना बनाने की सलाह देंगे? तो दोस्तों आपको बता देना है पौष्टिक भोजन, प्लस में दोस्तों आपको बता देना है सुबह की टाइम जो उनके लिए जो बिस्किट वगैरह खिलाए जाते हैं, चिकन वगैरह खिलाई जाती है, तो इस प्रकार का भोजन बनाने की आप उस कर्मचारी को सलाह देंगे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन बताते हैं आपको, राजस्थान राज्य को आप किस नज़र में देखते हैं?
यहाँ पर इसका जवाब दिया गया था उस टाइम दोस्तों, पर्यटन की दृष्टि से और वीरों की भूमि के रूप में राजस्थान राज्य को आप किस नज़र में देखते हैं। तो दोस्तों उनके पूछने का मतलब था आप राजस्थान राज्य को इतिहास की दृष्टि से किस प्रकार से देख सकते हैं और दोस्तों भौगोलिक दृष्टि से किस प्रकार से देख सकते हैं। तो उनके पूछने का तरीका ये था। तो दोस्तों उसमें राइट आंसर दिया था पर्यटन की दृष्टि से और वीरों की भूमि की। तो दोस्तों पर्यटन के लिए राजस्थान में काफ़ी स्थान है और वीरों की भूमि के रूप में दोस्तों राजस्थान को वैसे ही जाना जाता है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कल्चर की दृष्टि से राजस्थान का भारत किस प्रकार का राज्य है। कल्चर की दृष्टि से राजस्थान भारत का कैसा राज्य है? भारत के बाकी राज्यों से अभिन्न भिन्नता रखता है। तो इसका आंसर वहाँ पर दे रखा था दोस्तों, कल्चर की दृष्टि से राजस्थान भारत का कैसा राज्य है, भारत भारत के बाकी राज्यों से अभिन्न भिन्नता रखता है राजस्थान राज्य। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, राजस्थानी भाषा को किस प्रकार की लिपि में रखा गया है। तो दोस्तों ये तो आपके नोटिफिकेशन में दे रखा है ये ये क्वेश्चन। तो राजस्थानी भाषा को किस प्रकार की लिपि में रखा गया है? देवनागरी लिपि हिंदी में रखा गया है। तो यह क्वेश्चन तो आपके नोटिफिकेशन में भी दे रखा है। इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया, राजस्थान पुलिस का प्रतीक चिन्ह क्या है? विजय स्तंभ। तो राजस्थान पुलिस का प्रतीक चिन्ह क्या है? विजय स्तंभ। तो दोस्तों इसके टोटल मिला के कुल क्वेश्चन पीडीएफ के रूप में राजस्थान पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट पर साढ़े तीन सौ के आसपास क्वेश्चन दे रखे हैं दोस्तों, जो पहले की भर्ती में जो इंटरव्यू के टाइम पूछे गए थे वे क्वेश्चन दे रखे हैं दोस्तों। यदि आपको लगता है कि उन सभी क्वेश्चनों को दोस्तों हम इस प्रकार से कराएं तो आप हमें comment बॉक्स में यस या नो के रूप में जवाब ज़रूर दें। तो इस प्रकार से हम उन सभी क्वेश्चनों को दोस्तों आपको वीडियो के माध्यम से बता देंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही काफ़ी, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अपडेट के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।